है। वीक मसल्स ही हमारी रिकवरी डिले करती है। दूसरा, बहुत बार क्या होता है pre Rehab में हम अगर किसी का घुटना नहीं मुड़ रहा है पूरी तरह से, जाम हो रखा है, तो वो हम खोल सकते हैं। इंटरनल ब्रेस सर्जरी में अंदर ही प्रोटेक्शन दे देते हैं। सो एक्टिविटी जल्दी चालू होती है पेशेंट की, मसल डेवलपमेंट जल्दी चालू होता है। ट्रेनिंग चालू कराते हैं हम, हर वीक कॉल करके ऑनलाइन एक्सरसाइज कराते रहेंगे ताकि आप जल्दी बैक टू Sports चले जाएं। आज आपको घुटने में दर्द हुआ तो आज से ही उस पर एक्शन लेना ज़रूरी है। सबसे पहला एक्शन होता है वो होता है दोस्तों एक्सरसाइजेज। सो उसके लिए आप हमें अपने एक्सरे भेज सकते हैं, हम आपका एक्सरसाइजेज ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही तरीके से शुरू करा सकते हैं और एक्सरसाइज हम धीरे धीरे इंक्रीज़ भी कर सकते हैं हमारे फिजियोथेरेपी सेंटर वाले।
डॉक्टर मनु, पेशेंट की क्वेरी ये है कि जब आप ACL सर्जरी करते हैं और MCL सर्जरी करते हैं, ligament Surgery करते हैं, तो pre Rehab क्यों ज़रूरी है उसके लिए? आप इसके लिए क्या एडवाइस करेंगे पेशेंट को?
कभी भी लिगामेंट की सर्जरी होती है, ACL, PCL, MCL, तो सर्जरी के बाद पेशेंट की कुछ तो रेस्ट आता ही है। अब जब कुछ स्ट्रेस आता है तो उसकी मसल्स वीक पड़ जाती है। अभी वीक मसल्स ही हमारी रिकवरी डिले करती है, हमारे घुटने को घिसती है और दोबारा इंजरी के चांसेस बढ़ाती है सर्जरी के बाद। पेशेंट कुछ एक्सरसाइजेज पहले ही करना सीख ले, उससे कई सारे फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा तो ये मिलता है कि सर्जरी के बाद कुछ तो पेन होगा, सो पेन में एक्सरसाइजेज सीखने से बेटर है कि आपने कुछ एक्सरसाइजेज पहले बिना पेन के ही सीख ली, ताकि आपको फॉलो करना आसान हो कि सर्जरी के बाद कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज करनी है। दूसरा, बहुत बार क्या होता है pre Rehab में हम अगर किसी का घुटना नहीं मुड़ रहा है पूरी तरह से, जाम हो रखा है, तो वो हम खोल सकते हैं। अगर उसको सर्जरी एक महीने बाद करानी है तो जो मसल डीजनरेशन होगा एक महीने में, जो कि बड़ा खतरनाक होता है रिजल्ट के लिए, सो मसल डीजनरेशन को ओवरकम कर सकते हैं। सो pre Rehab इसलिए ज़रूरी है ताकि अगर आपका घुटना जाम हो तो वो खुल जाए, आपकी जो मांसपेशियां जो पतली पड़ गई, कमज़ोर पड़ गई इंजरी की वजह से, वो थोड़ी मजबूत होने लगी ताकि सर्जरी की रिजल्ट है। सो अगर मैं स्पेसिफिक बोलूँ तो pre Rehab बहुत ज़रूरी है। सो हर पेशेंट को एक अच्छे फिजियोथेरेपी सेंटर से, जिनको उस इंजरी को ट्रीट करने का बहुत ज़्यादा अनुभव हो, उनसे प्री रिहेबिलिटेशन लेना ही चाहिए, जिसके अंदर उनका घुटने का अगर कोई जाम है, बेंडिंग नहीं आ रही, तो वो पूरा खोला जाता है, उनके मसल को स्ट्रॉन्ग बनाया जाता है, सर्जरी के बाद कौन-कौन सी एक्सरसाइज करनी है वो पहले ही सिखा दी जाती है, जिससे हमारे रिजल्ट बहुत बेटर होते हैं। सर्जरी के जो फेलियर रेट्स हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, तो रिजल्ट भी अच्छे रहेंगे और सर्जरी फेल भी नहीं होगी।
ACL सर्जरी में बैक टू Sports पेशेंट की क्वेरी होती है, बैक Sports कब तक जा सकते हैं? अगर आपके दो लिगमेंट है तो उसमें बैक टू Sports कब जा सकते हैं?
अगर ACL surgery हुई है और बैक टू Sports कब जा सकते हैं, या कौन सी तरह की सर्जरी हुई है और कहाँ से रिहेबिलिटेशन ले रहे हैं, इस पर डिपेंड करता है। सो, अगर हमारी ACL surgery ACL repair with internal brace हुआ है या ACL reconstruction with internal brace हुआ है, सो इसके अंदर बैक टू Sports थोड़ा जल्दी जा पाएगा पेशेंट, और नॉर्मल ACL reconstruction हुआ है स्क्रू वाला तो उसमें थोड़ा लेट जा पाएगा। ऐसा क्यों है? क्योंकि इंटरनल ब्रेस सर्जरी में अंदर ही प्रोटेक्शन दे देते हैं। सो एक्टिविटी जल्दी चालू होती है पेशेंट की, मसल डेवलपमेंट जल्दी चालू होता है। Back to sports ACL surgery के बाद तभी पेशेंट जा पाएगा जब उसकी मसल्स बहुत अच्छी हो जाएगी कि अगर दोबारा इंजरी लगे तो मसल्स हमारे नए लिगामेंट को बचा ले। और हमारे मसल्स इतने अच्छे हैं कि हमारे नी के जो मूवमेंट्स हैं उनको भी कोऑर्डिनेटेडली कर रहा है। तो बैक टू Sports जनरली ट्रेनिंग चालू होती है ACL सर्जरी के बाद, जो कि बहुत ज़रूरी है सभी लोगों के लिए, सिर्फ उनके लिए, एथलीट के लिए नहीं, एक नॉर्मल पेशेंट भी आपको बैक टू Sports की ट्रेनिंग लेना बहुत ज़रूरी है, जो कि तीन से चार महीने चलती है दोस्तों। सो इंटरनल ब्रेस सर्जरी में back to sports surgery generally तीन महीने में चालू हो जाती है और कन्वेंशनल सर्जरी में पाँच से छः महीने में बैक टू Sports ट्रेनिंग चालू होती है। उसके तीन महीने अगर आपने लगातार आप एक्सरसाइजेस कर रहे हो, जिसके अंदर plyometrics, running, jumping, centric, eccentric, बहुत बड़ा रिहेबिलिटेशन शेड्यूल है, तो वैसे ही सेंटर करवा पाएंगे वो ट्रेनिंग जिनके पास वो सारी फैसिलिटीज़ है, जिसमें जिम हो, रनिंग ट्रैक हो, एक एक्सपर्ट फिजियोथेरेपी टीम हो जो ACL की सर्जरी के बाद रिहेबिलिटेशन बहुत लंबे समय से करा रही है। तो अगर मैं स्पेसिफिक टाइमलाइन दूं, अगर आप सर्जरी के बाद बहुत मेहनत कर रहे हो एक अच्छे फिजियोथेरेपी सेंटर और एक्सपर्ट के गाइडेंस में, तो सिक्स मंथ्स में आप बैक टू Sports जा सकते हो इंटरनल ब्रेस सर्जरी में, और नाइन मंथ्स में आप जा सकते हो नॉर्मल स्क्रू सर्जरी में। पर हर पेशेंट का बैक टू Sports का टाइमिंग अलग रहता है, डिपेंडिंग अपॉन वो कितनी जल्दी अपनी मसल्स ग्रो कर लेता है और कौन फिजियोथेरेपिस्ट उसको एक्सरसाइज करा रहा है। अगर आपको बैक टू Sports जाने में तकलीफ़ हो रही है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे जो थ्रेट्स फिजियो है वो आपको इवेल्युएट करेगा पहले, फिर आपका एक्सरसाइज शेड्यूल बनाएंगे और हम आपकी ऑनलाइन ट्रेनिंग चालू कराते हैं। हम हर वीक कॉल करके ऑनलाइन एक्सरसाइज कराते रहेंगे ताकि आप जल्दी बैक टू Sports चले जाएं और दोबारा इंजरी ना हो। अगर आप एक नॉन एथलीट हैं और आपको लगता है कि मेरे को तो Sports में जाना ही नहीं, मैं क्यों कराऊँ, सो अगर आप बैक टू Sports एक्सरसाइजेज नहीं कराएंगे तो घुटना भी घिसेगा और जिस दिन गिरे उस दिन लिगामेंट भी टूटेगा, दोबारा सर्जरी होगी।
मल्टीपल सर्जरी के बाद जो ओए प्रॉब्लम हो जाती है और एक्सरसाइजेस से ओए का Rehab अच्छा होता है, तो उस पर आप क्या एडवाइस करोगे पेशेंट के लिए?
मल्टीपल सर्जरीज या सिंगल सर्जरी भी हुई हो, ACL की रिकंस्ट्रक्शन हुआ है, रिपेयर हुआ है, पी या ACL के साथ मेनिस्कस पीसीएल मल्टीपल भी हुआ है, और उसके बाद भी दस साल बाद घुटना घिस गया, Osteoarthritis हो गया, बड़ा ही शॉकिंग है। सर्जरी भी करा ली, सर्जरी आपने इसलिए कराई ताकि आपको Osteoarthritis ना हो और आप बैक टू नॉर्मल जा पाएँ, और सर्जरी के बाद भी Osteoarthritis हो गया। सर्जरी गलत हुई? नहीं, ऐसी बात नहीं है दोस्तों। होता क्या है कि इंजरी और सर्जरी के बाद मसल्स वीक पड़ जाती है घुटने की। मैक्सिमम इंडिया में नॉर्मल एक्सरसाइजेज कराने वाले बहुत लोग हैं। आपको सर्जन भी एक बुकलेट पकड़ा देगा, आप फिजियोथेरेपी करने जाएंगे वो भी आपको नॉर्मल नॉर्मल एक्सरसाइज करवा देंगे, आपका घुटना बेंड हो जाएगा, घुटना सीधा हो जाएगा, पेन फ्री हो जाओगे और आपको लगता है आप ठीक हो गए, पर आपकी मसल्स अभी भी बहुत ही अंडर डेवलप्ड है क्योंकि हमने एडवांस ट्रेनिंग नहीं ली रिहेबिलिटेशन की, ACL एडवांस रिहेबिलिटेशन। लोगों को मालूम नहीं है कि वो कैसे कराना है। बड़े सेंटर्स नहीं है जिनके पास जिम हो, रनिंग के लिए ट्रैक हो और भी बहुत सारी चीज़ें हों।
जो वो एडवांस ट्रेनिंग करा पाएँ, एक्सपर्टीज़ नहीं है। सो ये मैक्सिमम लोगों को एडवांस ट्रेनिंग मिलती ही नहीं है सर्जरी के बाद। अब जब अगर उनको एडवांस ट्रेनिंग नहीं मिली तो उनका जो नी है वो वीक रहता है, उनकी जो मसल्स है वो वीक रहती है और इस वजह से कार्टिलेज घिसने लगते हैं, Osteoarthritis डेवलप होने लगती है, हमारा जो नया लिगामेंट है वो ढीला होने लगता है, उस पर प्रेशर ज़्यादा पड़ता है, या हो सकता है वो टूट ही जाए थोड़े समय बाद अगर झटका लगे तो, क्योंकि मसल बचा नहीं पा रही। तो ये सभी चीज़ें ऑपरेशन के बाद आपको Osteoarthritis की तरफ ले जाती है 10 से 12 साल में। अगर आप बचना चाहते हो तो सिर्फ एक सॉल्यूशन है इसका कि आप एक ऐसा फिजियोथेरेपी सेंटर ढूंढो जो ACL रिहेबिलिटेशन में एक्सपर्टीज़ रखता हो और एडवांस रिहेबिलिटेशन में, ना कि नॉर्मल रिहेबिलिटेशन में, जिसके पास जिम हो, रनिंग ट्रैक हो, एक्सपर्ट फिजियोथेरेपिस्ट हो जो एथलीट्स को ट्रेन करते हैं, वही आपके नए लिगामेंट को बचा सकते हैं और आपको फ्यूचर में Osteoarthritis से भी बचा सकते हैं, जो कि एक क्रूशियल स्टेप है सर्जरी के बाद। अगर ये नहीं हुआ तो ट्रीटमेंट पूरा नहीं हुआ। आप लोग हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और हम आपका ऑनलाइन सेशन से ये पार्ट पूरा करा सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा हमारे पास आएँ, ये चीज़ें ऑनलाइन भी आपको सिखाई जा सकती है। आप अपने जिम में और गार्डन में जा जा के एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, हम लोग आपको ऑनलाइन ट्रेन करते रहेंगे। आप हमें संपर्क करिए और एक बार इवेल्युएट करने के बाद हमारे फिजियोथेरेपिस्ट आपका ऑनलाइन सेशन शुरू कर सकते हैं।
ओल्ड एज लोगों में घुटने का दर्द, घुटने का घिसना, Osteoarthritis का कंप्लेन होता है। डॉक्टर्स बोलते हैं कि नी रिप्लेसमेंट का आपका आ गया है सिम्टम्स, पूरा घुटना घिस गया है, नी रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा, तो आप उसमें क्या एडवाइस करेंगे सर?
अब घुटना तो सबका घिसता है, किसी का जल्दी घिसता है, किसी का लेट घिसता है। हर घर के अंदर लोगों को घुटना दर्द की प्रॉब्लम है, यंग लोगों में भी आ रही है। पर अगर ओल्ड एज में घुटने दर्द होने लगे हैं और बहुत सारे डॉक्टर्स बोलने लगते हैं कि रिप्लेसमेंट, डेफिनेटली अगर आपने अपना घुटना पूरी तरह से घिस रखा है तो मेरे पास आओगे तो मैं भी बोलूँगा नी रिप्लेसमेंट ही ऑप्शन है। एक्सरे के माध्यम से पता लगाया जा सकता है, सिंपल स्टैंडिंग एक्सरे से, कि आपका घुटना कितना घिसा हुआ है। अगर किसी इंसान के दर्द चालू हुआ है, सो जिस दिन दर्द चालू हुआ है, आपकी कोई भी एज हो, 25 साल के हो, 50 साल के हो, 60 साल के हो, आज आपको घुटने में दर्द हुआ तो आज से ही उस पर एक्शन लेना ज़रूरी है। सबसे पहला एक्शन होता है वो होता है दोस्तों एक्सरसाइजेज। कौन सी एक्सरसाइजेज करनी है वो एक अच्छा फिजियोथेरेपिस्ट बताता है। आप हमें संपर्क कर सकते हैं, हम बता देते हैं आपको कौन सी एक्सरसाइजेज करनी है ताकि आपका घुटना दर्द ठीक हो। आप कोई भी एज ग्रुप के आप हो, एक्सरसाइजेज बढ़ना ज़रूरी है। सो ऐसा नहीं होता कि आप हमारे पास आए और हमने आपको एक बार एक्सरसाइज बताई, आप हमारे पास नहीं आए, हमने ऑनलाइन एक्सरसाइज बताई और वही आप ज़िंदगी भर करते रहो। सो बहुत ज़रूरी है कि एक्सरसाइजेज हम इंक्रीज़ कराते रहें ताकि आपकी मसल जैसे जैसे इंक्रीज़ होती रही एक्सरसाइजेज भी इंक्रीज़ होती। तो ये एक्सरसाइजेज इंक्रीज़ करना और राइट एक्सरसाइजेज इंक्रीज़ करना जो ज़रूरी है, ऐसे नहीं कोई कोई भी एक्सरसाइज, वो आपके घुटने दर्द को ठीक करेगी, आपके घुटने को घिसने से बचाएगी। सो उसके लिए आप हमें अपने एक्सरे भेज सकते हैं, हम आपका एक्सरसाइजेज ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही तरीके से शुरू करा सकते हैं और एक्सरसाइज हम धीरे धीरे इंक्रीज़ भी कर सकते हैं हमारे फिजियोथेरेपी सेंटर वाले। जो एक अच्छा फिजियोथेरेपिस्ट जो डॉक्टर होता है, एक्सपर्ट डॉक्टर, वही करा सकता है। दूसरा, अगर कम घिसा है तो उसको रीजनरेट किया जा सकता है P R P, A C P की मदद से, जो आपकी ब्लड से बनते हैं, जो सिंपल इंजेक्शन होते हैं, सर्जरी नहीं होती और कार्टिलेज रीजनरेट हो जाता है। अगर आपका ज़्यादा घिस गया तो डेफिनेटली सर्जरी ही ज़रूरत है। पर जो लोग सर्जरी नहीं कराना चाहते उनका भी पेन रिडक्शन करा सकते हैं, जिससे उनका पेन सिग्निफिकेंटली कम होता है with good exercises, weight reduction और regeneration of the cartilage with ACP और PRP, platelet rich plasma injections. घुटने दर्द के लिए Osteoarthritis में लिगामेंट के जो लो ग्रेड टीयर रहते हैं ACL, PCL के, उसमें प्लेटलेट रिच प्लाज्मा के इंजेक्शंस दिए जाते हैं। और उसके बाद एक्सरसाइजेस क्यों ज़रूरी है? अगर आप एक्सरसाइजेज नहीं लोगे दोस्तों तो ट्रीटमेंट काम ही नहीं करेगा। इसलिए ज़रूरी है कि आपको ये समझना ज़रूरी है कि जो हमारा घुटना है वो अकेला पार्ट नहीं है पैर का, उसमें ऊपर का फीमर भी है, उसके ऊपर मसल्स भी है, नीचे टीबिया भी है, उसके अराउंड भी बहुत सारी मसल्स है, कोर भी है, बैक भी है, हिप भी है। सो आदमी अगर चल रहा है तो उसकी सारी चीज़ें यूज़ हो रही है, जिसमें कमर से लेके नीचे का सारा पार्ट है, इसमें बोन्स भी है, मसल्स भी है, टेंडन भी है। प्रॉब्लम MRI ने पकड़ी है कि आपके एक्सरे ने पकड़ी है कि आपके कार्टिलेज घिस गए हैं या फिर आपके ACL में पार्शियल टीयर है, कंप्लीट, एक MRI ने एक प्रॉब्लम पड़ी है, पर वो प्रॉब्लम सॉल्यूशन तभी मिलेगा जब हम इसको ठीक करेंगे PRP की मदद से, ताकि आपका ऑपरेशन ना हो। प्लेटलेट रिच प्लाज्मा से हम रीजनरेट करेंगे कार्टिलेज जो करेंगे Osteoarthritis में, ACL पार्शियल टीयर में ACL को रीजनरेट करेंगे। पर मसल्स जो वीक है उसको अगर हम एक्सरसाइजेज से ठीक ना करें, या फिर कार्टिलेज घिस रहा है क्योंकि आपके मसल इम्बैलेंसेस था, आपका पटेला टकरा के चल रहा है, कॉन्ड्रोमलेशिया पटेला, अब मैं इसको अगर ठीक नहीं करूँगा तो, तो कभी पूरा ट्रीटमेंट होगा ही नहीं। अब एक्सरसाइजेज की बात है कि एक्सरसाइज इंक्रीज़ करनी पड़ती है। PRP इंजेक्शन के बाद जो एक्सरसाइज सिखाई जाती है, हर सेवन डेज़ में वो एक्सरसाइज इंक्रीज़ होती है। कम से कम तीन से चार महीने हमारे एथलीट्स और बाकी जो लोग हैं जिनका ट्रीटमेंट हो वो मेहनत करते हैं, हमारे जो फिजियोथेरेपिस्ट हैं वो मेहनत करते हैं उन पर, ताकि हम एक्सरसाइज इंक्रीज़ करें, बैक टू एडवांस लेवल की एक्सरसाइज लें, ताकि हमारा घुटना पूरी तरह से ठीक हो पाए। घुटना ही नहीं, पूरा पैर ठीक हो पाए, क्योंकि पैर ठीक करना ज़रूरी है, घुटना अपने आप ठीक हो जाता है उससे। तो होलिस्टिक अप्रोच यही है कि सिर्फ यहाँ मत देखो, आदमी को प्रॉब्लम हो रही है चलने में, घुटना दर्द कर रहा है, तो घुटने के अलावा ऊपर और नीचे भी पूरा ट्रीटमेंट लेना है, तभी आप ठीक होगे, नहीं तो इंजरी ठीक भी नहीं होगी और दोबारा भी आ जाएगी। सो आप हमें संपर्क कर सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट फिजियोथेरेपिस्ट आपको इवेल्युएट करके बताएंगे कौन सी एक्सरसाइजेज ज़रूरी है, उसको कैसे इंक्रीज़ किया जा सकता है, और ये ऑनलाइन भी संभव है।
सर, बैक टू Sports जाने के लिए प्लायोमेट्रीज एक्सरसाइजेस क्यों इंपॉर्टेंट है?
ACL Surgery के बाद अगर आप चाहते हैं कि आप नॉर्मल ज़िंदगी लीड करें या बैक टू Sports जाएं, तो उसके लिए प्लायोमेट्रिक्स और जो एडवांस एक्सरसाइजेज हैं, ईसेंट्रिक एक्सरसाइजेज, एजिलिटी ट्रेनिंग, वो बहुत ही ज़रूरी है। और सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं जो बैक टू Sports जाना चाहते हैं, नॉर्मल लोगों के लिए भी जिनकी भी सर्जरी हुई है ACL की, उनके लिए ज़रूरी है।
क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब ACL की जब सर्जरी की जाती है तो टेंडन से हमने लिगामेंट बनाया है। अब टेंडन में ना तो नर्व एंडिंग्स हैं ना ब्लड वेसल्स हैं। उसके अंदर नर्व एंडिंग आएगी तभी तो ब्रेन को मालूम पड़ेगा कि ACL बन गया है। वो नर्व एंडिंग डेवलप ही तभी होगी जब आप प्लायोमेट्रिक्स करेंगे। अगर आप प्लायोमेट्रिक्स नहीं कर रहे तो नर्व एंडिंग डेवलप ही नहीं होगी, प्रोप्रियोसेप्शन आएगा ही नहीं उसके अंदर, तो हमेशा वो इंजरी में का रिस्क रहेगा। दूसरा, उस लेवल की एक्सरसाइज करोगे तभी आपकी थाई की मसल अच्छी होगी जो आपके घुटने को घिसने से बचाएगी, तो आपको Osteoarthritis नहीं होगी, घुटना ख़राब नहीं होगा फ्यूचर में, नहीं तो घुटना ख़राब हो जाएगा सर्जरी के बाद। अगर आपने एडवांस ACL रिहेबिलिटेशन प्लायोमेट्रिक्स नहीं किया तो आपका घुटना डेफिनेटली Osteoarthritis हो जाएगा और ख़राब हो जाएगा। अगर किसी दिन आप दोबारा गिर गए और आपने वो एक्सरसाइजेज नहीं कर रखी तो नी आपके घुटने को बचाएगा नहीं, आपकी मांसपेशियाँ ढीली पड़ी रहेगी और आपका लिगामेंट दोबारा टूट जाएगा। तो प्लायोमेट्रिक ज़रूरी है ऑपरेशन के बाद हमारे घुटने को घिसने से बचाने के लिए, ताकि आपको Osteoarthritis ना हो। हमारे घुटने का री इंजरी बचाने के लिए, दोबारा झटका लग रहा है, चोट लग रही है, तो हमारे लिगामेंट को नुकसान ना पहुंचे, हमारी मसल्स पकड़ ले, और तभी आप दोबारा रनिंग कर पाएंगे, दोबारा बैक टू Sports जा पाएंगे, नहीं तो आपकी सर्जरी फेल हो जाएगी। तो ये सबके लिए ज़रूरी है और बहुत ज़रूरी है। इसके लिए एक एक्सपर्ट फिजियोथेरेपिस्ट और एक्सपर्ट सेंटर जिसमें सारी फैसिलिटीज़ हो, जिम की, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग की, प्लायोमेट्रिक्स की, वो बड़ा रेयर है इंडिया में फाइंड आउट करना। तो अगर आपके आसपास ऐसा कोई नहीं है तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं, हमारी टीम आपको इवेल्युएट करेगी, एक्सरसाइजेज शेड्यूल बताएगी, हम ये सब पूरा का पूरा शेड्यूल ऑनलाइन करा सकते हैं और आप ये एक्सरसाइजेज ऑनलाइन सीखिए और अपने घर पे करते रहिए। बहुत सारी एडवांस ऐप्स आजकल हम लोग यूज़ कर रहे हैं जिसकी मदद से ऑनलाइन सेशंस बड़े ईजी हैं और हमें फीडबैक भी मिलता रहता है कि कहीं एक्सरसाइज सही हो रही है, गलत हो रही है, एंगल्स कितने हैं, एआई की मदद से। जी।